Hello friends, myself Dr. Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty nose surgeon, director JaipurDoorbeen Hospital and Nux Rhinoplasty Centre. दोस्तों बात करते हैं लेजर tonsillectomy, टॉन्सिल की समस्या और उसका जो है लेजर से ट्रीटमेंट और इलाज। बट डेफिनेटली वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों पेशेंट जब हमारे पास ओपीडी में आता है तो उसका बड़ा ही क्वेश्चन होता है, डॉक्टर साहब मेरे को टॉन्सिल रहते हैं, मैंने ऑगमेंटिन खाई, मैंने जो है ये गोली खाई, मैंने क्लेरिथ्रोमाइसिन सारी खा ली, डॉक्टर साहब अभी भी टॉन्सिल ठीक नहीं हो रही। दोस्तों यस, बहुत सारे पेशेंट अनाप शनाप एंटीबायोटिक्स खाते रहते हैं, वो इतने गार्गल्स करते हैं, वो सारे दिन भर गर्म पानी पीते रहते हैं, लेकिन कभी अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करके उस प्रॉब्लम के रूट कॉज को आइडेंटिफाई नहीं कराते। इसलिए दोस्तों सबसे पहले हमें ये जानना है कि क्या है टॉन्सिल की समस्या, जिससे हम आगे कैसे छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों जैसे आपको पता है टॉन्सिल और एडिनोइड्स जो है, टॉन्सिल हमारे जहां हमारी टंग थ्रोट में ख़त्म होती है, जीभ के पीछे के हिस्से में दोनों तरफ जो है हमारी थ्रोट की वॉल में एक छोटे-छोटे ऑर्गन हैं जो गॉड ने इसलिए बनाए हैं कि हमारे बॉडी के अंदर जो है हमारे इम्यूनिटी प्रोवाइड कर सकें। क्योंकि दोस्तों बच्चों में हमें ज़्यादा इम्यूनिटी की ज़रूरत होती है रेदर देन बड़ों के, इसलिए बच्चों में पार्टिकुलरली इस टॉन्सिल का जो है यूज़फुल होता है just to provide immunity to our body. अब चूँकि जब कोई ऑर्गन का यूज ही नहीं होता तो उसके बाद गॉड ने उसका सिस्टम बनाया है कि वो एट्रोफिक होके ख़त्म हो जाए। तो चार साल बाद करीब करीब टॉन्सिल का बॉडी में कोई यूज नहीं होता, वो एट्रोफिक होके श्रिंक होके ख़त्म हो जाता है। सिक्सटी सेवेंटी परसेंट पॉपुलेशन में हमारे कब टॉन्सिल आए और कब हमें ख़त्म हुए हमें पता नहीं। बट दोस्तों कई बार क्या है, ये जो टॉन्सिल है ये जब चार साल बाद ख़त्म होने के बजाय हाइपरट्रोफिक हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो हमारे को जो है वो बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं। वो क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है मैं आपको बता दूं। जो पेशेंट क्रोनिक एलर्जिक होते हैं, जिनको बार-बार ज़ुकाम होता है, तो जो है नोज और जो साइनस का जो पानी दोस्तों कहाँ जाता है, गले में। तो वो गले में जब जाता है तो वो सारा जो, जो, अ, इन्फेक्टेड जो है सिक्रेशंस होता है उसके कारण हमारे टॉन्सिल में इन्फेक्शन हो जाता है, क्योंकि टॉन्सिल का आकार आकृति बड़ी हो रखी है, जिसको हम टॉन्सिल होना बोलते हैं। इसके अलावा जो पेशेंट कंटिन्यू स्मोकिंग करते हैं या कोई पेशेंट ऐसे होते हैं जो रिकरेंट बार-बार जो है जिनको जो गले के अंदर जो है वो एलर्जी रहती है, उसके कारण भी जो है वो उनको टॉन्सिल की समस्या बनती है। जो बहुत ज़्यादा चिल्ड चीज़ें लेते हैं उनके कारण भी। सो इसको बोलते हैं टॉन्सिल की समस्या। बहुत बार इस टॉन्सिल में क्या है कि पस फॉर्मेशन हो जाता है, एब्सिस बन जाता है, बहुत बार चीरा लगा के उसको निकालना पड़ता है। तो ये है टॉन्सिल की समस्या।
अब दोस्तों अगर किसी को एक बार ये प्रॉब्लम हुई और उसके बाद में जो है वो बार बार जो है वो दवाई लेनी पड़ रही है, तो यूजुअली क्या है कि उसके परमानेंट इलाज के बारे में हमें डेफिनेटली सोचना है। अगर एक बार प्रॉब्लम है, दवाई लेने के बाद ठीक हो गया, दोबारा नहीं हो रहा तो कुछ नहीं करना। बट अगर आपको उसके कारण, क्योंकि उसके कारण आपको रात को सोते टाइम स्नोरिंग भी होगा, खर्राटे आएंगे, गले में पेन होगा, गले में खराश रहेगी, बार बार एंटीबायोटिक्स खानी पड़ेंगी, क्योंकि वो हमारा जो इन्फेक्शन है उसका कैरियर होता है, अब बॉडी में उसका यूज़ नहीं है। तो दोस्तों उसका जो लेटेस्ट मोस्ट एडवांस ट्रीटमेंट है वो है लेजर टॉन्सिलेक्टोमी। क्योंकि जब दोस्तों टॉन्सिलेक्टोमी का पेशेंट को एडवाइस किया जाता है उसको डर लगता है गले में कैसे सर्जरी होगी, मेरे तो बाहर से कट लग जाएगा, बाहर से निशान आ जाएगा, फिर मैं बोल नहीं पाऊँगा, फिर मेरे निशान आ जाएगा। सो दोस्तों you remove all this myth from your mind. ऐसा नहीं है, बाहर से कोई निशान नहीं आता, हमें इसमें दर्द नहीं होता, हमें इसमें पेन नहीं होता। एक लेजर की सहायता से वो जो टॉन्सिल है उसको रिमूव कर दिया जाता है और जो खाली जगह है वहाँ पे नई स्किन एपिथेलाइज हो जाती है। प्रोसीजर अराउंड घंटे भर का प्रोसीजर होता है। उसके बाद में जो है day after tomorrow we discharge the patient. Yes, कुछ टाइम जो है पेशेंट को चिल्ड, थोड़ा सा ठंडी चीज़ें लेनी होती हैं, शूदिंग चीज़ें लेनी होती हैं और पहले लिक्विड लेना होता है पोस्ट ऑप, उसके बाद सेमी सॉलिड एंड then जो है सॉलिड। सात या दस दिन बाद पेशेंट जो है नॉर्मल एक्टिविटी, जिस चीज़ से हमें सालों एंटीबायोटिक खा रहे हो उससे हमें छुटकारा मिल जाता है। सो, जिस चीज़ के कारण हम परेशान थे, बार बार आपको फीवर होता है, आप हम हम काम कर रहे होते हैं तो उस काम में भी प्रॉब्लम होती है, ऑफिस से छुट्टी लेनी होती है। So definitely you can go for the laser tonsillectomy. अगर आपको टॉन्सिल की समस्या है तो उसको दवाएं नहीं, बार बार एंटीबायोटिक नहीं खाएं, क्योंकि हमें आर्थिक नुकसान होता है, शारीरिक नुकसान होता है, अननेसेसरी जितनी मेडिकेशन हम देंगे रेदर देन जिस चीज़ का हमें पता है कि इसका ट्रीटमेंट क्या है। सो, आप जो हाँ सर्जन से जहाँ पे सर्जरी करा रहे हैं उनसे पूछिए कि इसका बेस्ट जो ट्रीटमेंट है लेजर टॉन्सिलेक्टोमी मेरे को करानी है, तो डेफिनेटली आप अपना इलाज करा सकते हैं। तो आपने जैसे देखा कितनी यूज़फुल है ये इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द टॉन्सिल, जो बहुत कॉमन समस्या है। So you can share this information to your family, friends and colleagues just to create awareness regarding the tonsil problem. And आपका कोई सवाल है, आपका कोई क्वेरी है, आप मेरे को मेरे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। Definitely I will reply that and हम आपका जो है संतोष पर जवाब देंगे। Thank you.